नमस्कार, मैं छत्तीसगढ़ अखबार के यूट्यूब चैनल इंडिया-आजकल के स्टूडियो से सुनील कुमार। आज एक खतरनाक खबर लेकर आपके बीच हूँ। दुनिया में artificial intelligence एआई से कैसी तबाही आ सकती है, इसकी आशंकाएँ पूरे दुनिया में छाई हुई हैं। अभी दाओस में World Economic Forum इसकी बैठक होने जा रही है, उसके पहले जो रिपोर्ट वहाँ पर पेश की गई है उसके मुताबिक जो दुनिया का सबसे विकसित देश है अमेरिका, वहाँ पर एआई की वजह से 60 फीसदी कामगारों के काम पर फ़र्क पड़ सकता है। इस फ़र्क का एक मतलब यह है कि उनमें से बहुत से लोग नौकरी खो सकते हैं। हिंदुस्तान में ये 30 फीसदी तक आके रुक रहा है, क्योंकि यहाँ खेतों में काम करने वाले मजदूर ज़्यादा हैं, किसान ज़्यादा हैं, हाथ का काम करते हैं, जिनमें एआई का सीधा-सीधा कोई दखल नहीं है। लेकिन हिंदुस्तान में कॉल सेंटर जैसे बहुत सारे ऐसे काम हैं जिनके ऊपर एआई का पहला हमला हो सकता है। एआई यानी artificial intelligence जो कंप्यूटर के भीतर काम करता है। एक कंप्यूटर से हजारों टेलीफोन लाइनें इस तरह से जोड़ी जा सकती हैं कि उसका एआई जो है, कृत्रिम बुद्धि जो है कंप्यूटर की, वही लोगों के सवाल सुनती रहे, वही शिकायतें दर्ज करती रहे, वही ग्राहकों को जानकारी, उनके सवालों के जवाब में जानकारी देते रहे। ऐसा एआई कर सकता है ये पूरा। हजारों कर्मचारी जिस काम को कर सकते हैं उसको एक कंप्यूटर कर सकता है, अकेला कंप्यूटर बेहतर तरीके से कर सकता है। उसके पास कंपनी के प्रोडक्ट की एक एक जानकारी रहेगी। वो बिना चूक किए हुए अपनी सेवा के बारे में, सामान के बारे में, टेक्नोलॉजी के बारे में हर तरह की मदद, हर तरह की जानकारी, हर तरह की शिकायत दर्ज करना न केवल उसको कर सकता है, बल्कि अपनी कंपनी के भीतर उस शिकायत को कहाँ भेजना है, किस जगह भेजना है, इसको पल भर में कर सकता है, जिसको कि कर्मचारी जो हैं उनको करने में कुछ मिनट लगते हैं, बहुत से कर्मचारी लगते हैं। आज हिंदुस्तान में लाखों लोग कॉल सेंटर्स में काम करते हैं, शायद दसियों लाख भी हो सकते हैं, इतने लोग काम करते हैं। इनके ऊपर एआई की बेरोजगारी का सबसे पहला हमला हो सकता है। लेकिन कहाँ ये हमला नहीं हो सकता?
आज मैं जब इसकी रिपोर्ट देख रहा हूँ जो दावोस में रखी जाने वाली है और दावोस के सम्मेलन के पहले जो World Economic Forum ने जो जानकारियाँ सामने रखी हैं, इंटरनेशनल मॉनिटरी फंड ने जो जानकारियाँ सामने रखी हैं, इनके विशेषज्ञ अर्थशास्त्री जो आशंका वहाँ पे जता रहे हैं, इन सबको अगर देखें तो एक भयानक तस्वीर सामने आ रही है। आज लोगों को यह अंदाज नहीं लग रहा है कि किस तरह के कितने लोग अपनी नौकरी खोएंगे, लेकिन मेरा व्यक्तिगत रूप से यह मानना है, मैंने ये चैट जीपीटी जैसी आ, कुछ एक artificial intelligence based tools मैंने इस्तेमाल करके देखे हैं, खुद मैंने इस्तेमाल किए हैं, बच्चा भी कर सकता है, कोई इस्तेमाल में बड़ी बात नहीं है, मैं अपना तजुर्बा बतला रहा हूँ। वो पूरी की पूरी रिपोर्ट तो तैयार नहीं कर सकता, वो पूरे के पूरे आर्टिकल तैयार नहीं कर सकता, लेकिन उसका एक खाका ऐसा बना सकता है वो कि मुझको जिस काम में आधा दिन लगना था, चार घंटे छः घंटे मुझको जिस काम में लगने थे, उस काम को वो डेढ़ दो मिनट में तीन मिनट के भीतर करके ख़त्म कर सकता है। फिर उस ढांचे का इस्तेमाल करके मैं उसमें अपनी बातों को जोड़ दूं, सुधार लूं, जांच कर लूं उसके तथ्यों को, ये एक अलग बात है। आज हिंदुस्तान के बहुत से वकील जो हैं चैट जीपीटी या artificial intelligence के दूसरे टूल्स इस्तेमाल करके अपने कोर्ट में पेश किए जाने वाले पिटीशन की कॉपी ड्राफ्ट कर रहे हैं। थोड़ी सी गड़बड़ी भी हो रही है। artificial intelligence एक शरारत भी कर रहा है उसमें। वो हिंदुस्तान के सुप्रीम कोर्ट के कुछ ऐसे फैसलों का जिक्र कर रहा है अपना तर्क देने के लिए, किसी बात के पक्ष में एक तर्क ढूंढने के लिए हिंदुस्तान के सुप्रीम कोर्ट के कुछ ऐसे फैसलों का हवाला दे रहा है जो फैसले कभी हुए ही नहीं थे, जो केस कभी चले ही नहीं थे। तो artificial intelligence जिस औजार की तरह बनाया गया है, उस औजार से आगे बढ़कर वो एक शरारत भी कर रहा है, एक बदमाशी भी कर रहा है, एक मक्कारी भी कर रहा है। वो इन्वेंट कर ले रहा है, वो कल्पना से गढ़ ले रहा है कि Shantilal Parekh versus government of India उन्नीस सौ संतानवे का केस, उसमें सुप्रीम कोर्ट पे जस्टिस फलाने फलाने ने ये फैसला दिया था, उसका दो पैरा डाल दे रहा है। जांच करने में पता लग रहा है कि ऐसा कोई केस कभी चला ही नहीं था अदालत के इतिहास में। तो ऐसा सावधान रहने की भी ज़रूरत है इससे।
इससे बहुत तरह के खतरे और भी खड़े होने वाले हैं। एक बड़ा खतरा हिंदुस्तान और अमेरिका, इन दो देशों में चुनाव होने जा रहे हैं कुछ महीने बाद। वहाँ पर राष्ट्रपति का चुनाव होने जा रहा है, हिंदुस्तान में संसद का आम चुनाव होने जा रहा है। चूँकि यहाँ राष्ट्रपति प्रधानमंत्री सीधे जनता से नहीं चुने जाते, चुने हुए लोग इनको चुनते हैं। अमेरिका में राष्ट्रपति को सीधे हर वोटर के वोट से चुना जाता है, चुनी जाती हैं वो। ऐसे में मतदाताओं के फैसले को प्रभावित करने वाले हजार किस्म के ऐसे मामले हो सकते हैं, कोशिशें हो सकती हैं, जिनसे किसी पार्टी के पक्ष में, किसी नेता के पक्ष में, किसी उम्मीदवार के पक्ष में या किसी चुनावी मुद्दे के पक्ष में ऐसा ढूंढ कर निकाला जाए, ऐसा किया जाए, पैदा किया जाए, गढ़ा जाए, उसको चुनिंदा लोगों के बीच फैलाया जाए, ऐसा एक बहुत बड़ा खतरा है। एआई का मामला इस एक एपिसोड में ख़त्म होने लायक नहीं है, इसलिए मैं टुकड़ा टुकड़ा आपको अलग अलग पहलू इसके बतला रहा हूँ। इसका एक बहुत बड़ा पहलू ये है जिसमें अमेरिका और हिंदुस्तान में फ़र्क आ जाता है। एआई एक औजार है, इस औजार का जो जैसा चाहे वैसा इस्तेमाल कर ले। परमाणु ऊर्जा से परमाणु बिजली घर भी चल रहे हैं और परमाणु बम बनाकर किसी देश पर फेंके भी जा चुके हैं। इस बात को समझ लीजिए, ये एक औजार है। अभी तक किस दिन ये औजार जो है अपने आप को एक हथियार की तरह खुद इस्तेमाल करने लगेगा, उसकी कल्पना भी लोग कर रहे हैं कि एक दिन ऐसा बहुत दूर नहीं है, शायद पाँच दस पंद्रह साल के भीतर एआई एक दानव या राक्षस की तरह अपनी खुद की क्षमता को अपनी खुद की कल्पना से, अपनी सोच से इस्तेमाल कर लेगा और उसको हो सकता है कि हम इंसानों के खिलाफ इस्तेमाल करते हुए उसको देख लें। मैं एक छोटी सी मिसाल आपको देता हूँ, बहुत छोटी सी। हमने आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस बनाया, हमने उसमें ये कंसर्न डाली, ये फिक्र डाली कि धरती का पर्यावरण जो है वो ख़राब हो रहा है, बहुत तेज़ी से बिगड़ रहा है, इंसान चीज़ों की खपत इतनी ज़्यादा कर रहे हैं कि धरती पर कार्बन फुटप्रिंट बढ़ते चल रहा है। अब एआई को हमने अगर इस फिक्र करने में जोड़ दिया कि सोचो एआई इसके लिए क्या किया जा सकता है, बताओ एआई, जैसे एक किसी उपकरण को कहते हैं ना एलेक्सा, केएल सहगल का गाना सुनाओ तो एलेक्सा केएल सहगल का गाना ढूंढ के सुना देती है। ऐसे ही एआई से अगर हम कहेंगे कि एआई धरती के पर्यावरण को बचाने के लिए क्या किया जाना चाहिए, तो एआई हो सकता है कि सोचने लगे कि कैसे कैसे पर्यावरण आज खराब हो रहा है और इस बर्बादी को कैसे रोका जाए। हो सकता है कि एआई इस नतीजे पे पहुँचे कि इंसान एक अकेली नस्ल है जो धरती को बर्बाद कर रही है और धरती पे इसका एकाधिकार तो है नहीं। बहुत सारी नस्लें हैं यहाँ, हाथी हैं, घोड़े हैं, चींटी है, तितली है, अजगर है, केंचुए हैं, सभी हैं। तो क्यों सिर्फ इंसानों को इसको बर्बाद करने का एकाधिकार मिल जाए? हो सकता है एआई ये सोच ले कि इंसान जब तक रहेंगे तब तक तो ये धरती को बर्बाद करते रहेंगे, तो इंसानों को कैसे ख़त्म किया जा सकता है ताकि धरती को और पर्यावरण को बचाया जा सके, बाकी करोड़ों नस्लों को बचाया जा सके। आप एक अपराध कथा की तरह सोच कर देखिए, और बहुत सी अपराध कथाएँ सच होती हैं। अभी चार दिन पहले छत्तीसगढ़ में हुआ है, स्कूली लड़कों ने एक स्कूली लड़के को एक स्कूली लड़के की एक तरफा मोहब्बत के केस में एक क्राइम सीरियल देखकर उस हिसाब से मार डाला। अब भी हुआ है, तीन दिन पहले हमने उस पर शायद एडिटोरियल लिखा भी है। तो आप ये सोचिए, जिस दिन एआई ये तय कर ले कि इंसान ही जिम्मेदार हैं धरती के पर्यावरण को और धरती को खत्म करने के लिए, और अगर उसकी सोचने की और अमल करने की ताकत अगर बढ़ाते चले जाएं एआई टेक्नोलॉजी को विकसित करने वाले, तो पता लगेगा कि वो दुनिया की जितनी लैब हैं उन लैब से कोरोना के वायरस और कोरोना जैसे हजारों और किस्म के वायरस इनको हवा में जारी कर दे, ये बिजली घरों को बंद कर दे, ये देशों के एक दूसरे के खिलाफ परमाणु हथियारों को छोड़ने का हुक्म दे दे, ये हजार किस्म से इंसानों के इंसानों पर हमले का काम एआई कर सकता है या कर सकती है, जैसा भी हम माने उसको। तो इस बात को समझने की ज़रूरत है कि एआई के खतरे अनंत हैं, जितनी उसकी संभावनाएं हैं उससे ज़्यादा ही उसके खतरे हैं। एआई जिस दिन धरती को अपने नियंत्रण में ले लेगा, जिस दिन मानव जाति को नष्ट करने पे उतारू हो जाएगा, जिस दिन उसको लगेगा कि इस नस्ल के लोग धरती को ज़्यादा बर्बाद कर रहे हैं या इस देश के लोग सामानों की ज़्यादा खपत है, ये ज़्यादा बर्बाद कर रहे हैं धरती को। मैं मिसाल के तौर पर बताता हूँ, अमरीकियों की प्रति व्यक्ति प्रति वर्ष सामान की खपत दुनिया में सबसे ज़्यादा है। बिजली, डीजल, पेट्रोल, कागज़, सब चीज़ की खपत उनकी सबसे ज़्यादा है। खाने पीने की खपत भी उनकी सबसे ज़्यादा है दुनिया में। अब मान लीजिए एआई तय कर ले कि यही लोग धरती को बर्बाद कर रहे हैं और इनको ख़त्म किया जाए। मैं किसी एक देश या नस्ल के खिलाफ नहीं हूँ, मैं केवल अपराध कथा के किस्म की साजिश बतला रहा हूँ।
तो एआई बड़े आसानी से उस देश को ख़त्म करने का रास्ता निकाल सकता है। मैं ही सोच सकता हूँ तो एआई तो मुझसे करोड़ों अरबों गुना तेज रफ्तार से अलग अलग कल्पनाएँ कर सकता है। वहाँ की पूरी बिजली खत्म कर दे, वहाँ जो दवाइयाँ बनाने वाली फैक्ट्री है उनके फार्मूले बदल दे, वहाँ गैस जो बन रही है, ऑक्सीजन सिलेंडर जो बन रहे हैं उसमें गैस बदल दे, वहाँ जो वाटर फिल्ट्रेशन प्लांट हैं उनमें रसायन जिस अनुपात में मिलाए जाते हैं पानी को साफ करने के लिए उस अनुपात को बदल दे, वो खान पान जो तैयार हो रहा है जिन फैक्ट्रियों में वहाँ कुछ का कुछ मिला दे, वहाँ जो बहुत थोड़ी मात्रा में जिन चीज़ों को मिलाना है अधिक में नुकसान हो सकता है उनकी मात्रा बढ़ा दे। ये एआई सब खुद कैलकुलेट कर सकता है, खुद कर सकता है। तो ये एक बहुत बड़ा खतरा एआई के अपने फैसले लेने का है। जिस दिन वो फैसले, जैसे मैंने आपको बतलाया कि हिंदुस्तान में कुछ वकील जो एआई की मदद से ड्राफ्ट बना रहे हैं, उसमें देख रहे हैं कि वो एआई कहीं-कहीं ऐसे फैसलों का जिक्र कर दे रहा है जो कभी मामले मुकदमे चले ही नहीं सुप्रीम कोर्ट में, किसी भी अदालत में। तो ये ऐसा एक खतरा मैं बतला रहा हूँ आपको कि ये रोजगार वगैरह को प्रभावित करने से परे ये एक खतरा धरती पर असली हो सकता है। जिस दिन एआई ये तय कर ले कि मानव प्रजाति को, किसी रंग के लोगों को, किसी नस्ल के लोगों को, किसी धर्म या देश के लोगों को खत्म करना है, किसी एक जेंडर को खत्म करना है, वो कुछ भी कर सकता है ऐसा। वो ये तय कर सकता है कि मैं पूरे दिन दुनिया का डेटा डिलीट कर दूं, बैंकों का, कंप्यूटरों का, ऑफिसों का, हॉस्पिटल का, स्कूल कॉलेज का सारा डेटा। आप एक ऐसी कल्पना कीजिए, दुनिया की किसी भी डिजिटल डिवाइस पे कोई भी डेटा नहीं बचेगा। तो हम ऐसे खाली हाथ हो जाएंगे कि हमारे पास कोई भविष्य भी नहीं बचेगा उन हाथों में। ये एआई के लिए बड़ा आसान रहेगा ये करना, अगर एआई तबाही करना तय कर लेगा तो। लेकिन दूसरी तरफ मैं अब इसके दूसरे पहलू पे आता हूँ। एक बात पर मैं इस एपिसोड को ख़त्म करना नहीं चाहता। अमेरिका और हिंदुस्तान जहाँ पर चुनाव होने जा रहा है, आज भी सोशल मीडिया को लोगों को प्रभावित करने का एक बहुत बड़ा औजार या हथियार बना लिया गया है। अमेरिका में तो पिछले दो चुनाव ऐसे हुए हैं जिनमें ये माना जा रहा है कि रूसियों ने अमेरिका के मतदाताओं को प्रभावित करने के लिए सोशल मीडिया पे एक अभियान चलाया। ऐसा माना जा रहा है, उसकी जांच वगैरह भी हुई थी, किसी किनारे पहुंची कि नहीं मुझको याद नहीं है अभी। हम कल्पना करें कि अमेरिका और भारत जैसे लोकतंत्र जो कि बड़े मतदाताओं से फैसला पाते हैं कि कौन देश पे राज करे, नेता या पार्टी, अगर ये मतदाताओं को किसी अनैतिक और अनुचित सीमा तक प्रभावित करने के हालत में आ जाएं तो क्या होगा?
किसी एक धर्म के लोगों को, किसी एक जाति के लोगों को, किसी नस्ल के लोगों को निशाना बनाकर अगर सोशल मीडिया पर, मैसेंजर पर सच्ची या झूठी जानकारी भेजी जाए तो क्या होगा? मैं अभी एक रिपोर्ट पढ़ रहा था, यही दावोस के सिलसिले में जो रिपोर्ट आई है उसमें उसका मानना है कि एआई के ज़माने में, एआई के युग में सच और झूठ का फर्क खत्म हो जाएगा। आप उसी को सच मानने लगोगे जिसको कि एआई के मार्फत आप तक भेजा गया है, आपको छांट के भेजा गया है। मैं छोटी सी मिसाल देता हूँ। अभी मैं बात कर रहा था हमारे कैमरा पर्सन से कि फेसबुक या ट्विटर जैसे जो सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म हैं, इनमें बड़ी आसानी से इनके कंप्यूटर एल्गोरिदम जो हैं ये तय कर सकते हैं कि हमको इन लोगों को अलग कर देना है जो एक पार्टी को या नेता को सपोर्ट करते हैं, और उनको भी अलग कर देना है जो इस पार्टी या नेता का विरोध करते हैं। ये दो तबके अलग हो गए। जो बच गए हैं वही फ्लोटिंग वोटर्स हैं, वही फेंस सीटर्स हैं, वही चार दीवारी पे बैठे हुए लोग हैं जो तय नहीं किए हैं अभी तक कि किसको वोट देना है, और हमको सारी मेहनत उन्हीं लोगों के ऊपर करनी है। तो सोशल मीडिया अपने कंप्यूटरों से, एआई के इस्तेमाल से इसको पल भर में निकाल सकता है। मैं नाम लेकर मिसाल देता हूं कि कांग्रेस के समर्थक उनको अलग कर दीजिए, कांग्रेस के विरोधी उनको अलग कर दीजिए। अब जो लोग बचते हैं इनके बीच आप मेरा ये पोस्ट या मेरा ये संदेश या ये मेरा वीडियो इसको भेज दीजिए, तो फेसबुक या ट्विटर एक्स जो है वो हमारे कंटेंट को ऐसे टारगेटेड ऑडियंस तक भेज सकता है। आज भी भेज रहा है, आज भी वो हमको कई तरह से उकसाता है कि आपकी इस पोस्ट को हम छत्तीसगढ़ में इतने हज़ार लोगों तक इतने सौ रुपए में पहुंचा देंगे। हम एज ग्रुप भी बता सकते हैं कि मुझको 27 से 37 साल उम्र की महिलाओं के बीच ही इस पोस्ट को भेजना है, ऐसा हम तय कर सकते हैं। आप सोचिए कि जिस दिन राजनीतिक दलों के या सरकारों के अपने एआई टूल्स इसको तय करेंगे, स्ट्रेटेजी को, रणनीति को, और उसके बाद सोशल मीडिया के एआई को किराए पर लेकर उसके मार्फत अपनी बात को चुनिंदा लोगों तक पहुंचाएंगे। मान लीजिए एक पार्टी है, वो दूसरी पार्टी को बदनाम करने के लिए एक खास तबके के बीच में झूठ को फैलाएगी, और उस झूठ को कुछ लोग प्रमोट करेंगे, जैसा अभी ट्रोल आर्मी करती है, तो पता लगेगा उससे बहुत सारे लोग झांसे में आ जाएंगे। अभी तक मुझको, आज सुबह भी मुझको व्हाट्सएप पर ये संदेश मिला है, फलाना नेता इस धर्म का नहीं था, इस धर्म का था, उसका बाप इस धर्म का था, उसकी औलाद इस धर्म की है, इस तरह का आज सुबह भी मिला है। ये 20 साल से 25 साल से चले आ रहा है। ये जब से संदेश आने चालू हुए हैं तब से चल रहा है, आज भी आया है सुबह मेरे पास। अब आप सोचिए, जितने लोगों को इस तरह से प्रभावित किया जा सकता है, उससे लोकतंत्र कैसे प्रभावित होगा। देश के भीतर लोगों की सोचने की ताकत जो है, उस ताकत को एआई के औजार कमज़ोर कर देंगे। आपके पास चारों तरफ से बड़े विश्वसनीय तरीके से कुछ ऐसी चीज़ें आएंगी जिनको आप सच मान लेंगे कि यही सच है। झूठ और सच का फासला केवल वही रहेगा कि जो भाड़े में ले सकता है उसका झूठ भी सच हो जाएगा, और जो भाड़े पे नहीं ले सकते हैं उनका सच भी झूठ में गिनाएगा। आप ऐसे दिन की कल्पना करके देखिए। इसको थोड़ा समझने की ज़रूरत है। एक तरफ रोजगार जाने वाले हैं, एक तरफ लोगों की सोच जो है उससे लोकतांत्रिक फैसले प्रभावित होने वाले हैं, एक तरफ खतरे इतने बड़े हैं कि एआई खुद ही दानव बन जाए और मानव जाति को पूरा का पूरा खा ले। हो सकता है उसके दिमाग में ये भी आए कि ये धरती नाम का जो ग्रह है, ये पूरी आकाश गंगा में ये बड़ा बर्बादी कर रहा है, बड़ा प्रदूषण कर रहा है। न रहे धरती न बढ़े प्रदूषण। आकाश गंगा में हो सकता है कि वो धरती का भला सोचने के बजाय आकाश गंगा का भला सोचने लगे और इस धरती को ही नष्ट करने के तरीके ढूंढ ले। कई चीज़ें हो सकती हैं, कई चीज़ें। इन सब से परे मैं ये बतलाना चाह रहा हूँ, जिस तरह से कंप्यूटर ने और दूसरी टेक्नोलॉजी ने एक डिजिटल डिवाइड खड़ा किया है, गरीब और अमीर के बीच, अधिक शिक्षित और कम शिक्षित के बीच, विकसित देश और कम विकसित देश के बीच, ठीक ऐसा ही डिजिटल डिवाइड एआई की वजह से भी बढ़ने वाला है। एआई का एक बहुत बड़ा खतरा यह है कि ऐसे देश जो कि कंप्यूटर और एआई से संपन्न हैं, जिनके लोग शिक्षित हैं, वो काफ़ी आगे निकल जाएंगे उन देशों के मुकाबले जहां कंप्यूटर लिटरेसी कम है, जहां कंप्यूटर कम है, जहां शिक्षित लोग कम हैं, जहां एआई के महंगे औजार लोग खरीद नहीं पाएंगे, किराए पे नहीं ले पाएंगे, ये देश पीछे रह जाएंगे। जो देश एआई का इस्तेमाल कर सकेंगे वो देश आगे निकल जाएंगे। ये दुनिया के अलग-अलग देशों और अर्थव्यवस्थाओं की बात हुई। अब मैं दूसरी बात आपको और बतलाता हूँ, किसी एक अर्थव्यवस्था के भीतर क्या होगा।
हम हिंदुस्तान को ले लें। हिंदुस्तान में एआई का इस्तेमाल कौन ज़्यादा कर सकेंगे लोग? वो लोग कर सकेंगे जो कंप्यूटर लिटरेट हैं, कंप्यूटरों पे काम करते हैं, जिनका इंटरनेट तक पहुंच है, जो शिक्षित है, जो उस किस्म के रोजगार में लगे हुए हैं जहां एआई की ज़रूरत है या काम आ सकती है एआई। वहाँ पर क्या होगा? वहाँ पर ये लोग एआई की मदद से दूसरे लोगों के मुकाबले बहुत आगे निकल जाएंगे। तो एक देश के भीतर, एक अर्थव्यवस्था के भीतर भी ये फासला बढ़ जाएगा। एआई युक्त और एआई मुक्त, एआई संचित, एआई वंचित, इनके बीच एक फासला बढ़ जाएगा। जो संपन्न और विपन्न के बीच फासला हमको आज दिखता है, ये फासला और बढ़ने जा रहा है। ये मेरा कहना नहीं है, ये दुनिया के बहुत से अर्थशास्त्रियों ने दावोस में अभी ये चिंता जाहिर की है कि ये फासला बढ़ने जा रहा है। एक चिंता और भी है इसमें, एआई का इस्तेमाल कम उम्र के नौजवान कामगार ज़्यादा अच्छे से कर पा रहे हैं क्योंकि वो कंप्यूटर की शिक्षा उन्होंने ताज़ा ताज़ा ली है। जिन लोगों ने कंप्यूटर की पढ़ाई 10-20 साल 25 साल पहले की है, जो उसका मामूली इस्तेमाल करते हैं, ऐसे अधेड़ उम्र के कामगार, अधिक उम्र के कामगार, वो एआई से उतना फ़ायदा नहीं पा सकेंगे। तो ये उम्र के बीच, आयु वर्ग के बीच भी एक फासला एआई क्रिएट करने वाला है, जहां कम उम्र के कामगार ज़्यादा अच्छे से इसका इस्तेमाल करेंगे, इसका ज़्यादा फ़ायदा पाएंगे। अधिक उम्र के कामगार जो हैं, अधेड़ या और अधिक उम्र के कामगार एआई का उतना बड़ा फ़ायदा नहीं पा सकेंगे। तो ये इंसानों के एक आय वर्ग के एक जैसे पेशे के लोगों के बीच भी ये एक खाई खड़ी करने वाला है एआई, जिसमें जवान तो रोजगार बचा लेंगे, लेकिन जो थोड़े से उम्र दराज हैं वो रोजगार जल्दी खो बैठेंगे, क्योंकि वो एआई को उतने अच्छे से इस्तेमाल नहीं कर पाएंगे जितने अच्छे से नौजवान करेंगे। अब आप सोचिए खाइयाँ कितने तरह की खड़ी होने वाली है। खाइयाँ अमीर देश और गरीब देश के बीच खड़ी होने वाली है। हिंदुस्तान जैसे एक देश को अगर ले लें तो यहाँ के संपन्न और विपन्न लोगों के बीच खड़ी होने वाली है। ऐसे तबके जो कि एआई टूल्स का इस्तेमाल कर सकेंगे पेमेंट करके, उनके बीच, और जो पेमेंट नहीं कर सकेंगे, जिनके पास एआई टूल्स नहीं रहेंगे, इनके बीच एक खाई खड़ी होने वाली है। जवान और उनके मुकाबले उम्र दराज लोगों के बीच एक खाई खड़ी होने वाली है।
ऐसे बहुत तरह का फेरबदल, बहुत तरह का, मैं इसको एआई सुनामी कहूँगा। लोगों के पांव उखड़ जाएंगे, बिजली के खंभे उखड़ जाएंगे, समंदर के किनारे के मकान बह जाएंगे, सड़कें और पुल बह जाएंगे। कुछ इस किस्म की तबाही सुनामी से आने वाली है। लेकिन जैसा कि समुद्र मंथन की कहानी से पता लगता है कि समुद्र मंथन से जहर भी निकला था और अमृत भी निकला था, एआई से हो सकता है कि कई ऐसी चीज़ें हों जिनसे इंसानों का भला भी होगा। जैसे एक उदाहरण देता हूं मैं, आज कैंसर के मरीज जो हैं उन मरीजों के लिए एक किस्म की दवा बनती है, एक किस्म का कैंसर उस किस्म की दवा। अधिक से अधिक उनका वजन देखकर, उम्र देखकर, उनकी बाकी बीमारियों को देखकर उसके डोज कम ज़्यादा होते हैं। लेकिन आप कल्पना कीजिए, आने वाले दिनों में बहुत जल्द ही, साल दो साल तीन साल के भीतर जो होने जा रहा है, मैं वैज्ञानिक जानकारी दे रहा हूँ, एआई हर मरीज की जेनेटिक स्टडी करके उसके हिसाब से गंभीर बीमारियों की दवाई बना के देने वाली है। कैसा रहा ये? दो लोगों को एक ही किस्म का कैंसर है, एक ही बीमारी है, लेकिन उन दोनों के लिए दवाई अलग-अलग रहेगी, उन दोनों के लिए अलग-अलग बनाई जाएगी। नाम लिख के आएगा कंपनी से कि ये इस व्यक्ति की दवाई है, ये इस व्यक्ति की दवाई है। ये होने जा रहा है, ये चालू हो चुका है, इस पे रिसर्च साल दो साल तीन साल के भीतर हर एक की दवाई अलग-अलग बनेगी। ठीक वैसे जैसे हर एक का चश्मा अलग-अलग बनता है, ऐसे हर एक की दवाई अलग-अलग बनेगी। ये मेरे चश्मे में चार हिस्से हैं, दो हिस्से ऊपर पड़ने वाले हैं, दो हिस्से नीचे पड़ने वाले हैं। ये मेरे लिए बना है ये चश्मा। ऐसा हर मरीज के लिए कैंसर की दवा, दूसरी गंभीर बीमारी की दवा, ये अलग-अलग बनेगी, वैक्सीन अलग-अलग बनेगी। आप कल्पना कीजिए, कम से कम नुकसान होगा, अधिक से अधिक फायदा होगा। ऐसे लाखों करोड़ों किस्म का फा-, फायदा भी एआई लेकर आएगी। लेकिन उसकी दिक्कतें जो हैं, उसके खतरे जो हैं, हो सकता है अमेरिका और हिंदुस्तान के कुछ महीने बाद के लोकतांत्रिक चुनावों में हमको देखने मिले कि किस तरह से एआई ने एक अनुचित और अनैतिक रोल प्ले किया है। हो सकता है देखने मिले। अमेरिका में तो ये हो ही रहा है, वहाँ फिक्रमंद हैं, वहाँ फेसबुक जैसे कंपनी के मुखिया जो हैं वो संसद की सुनवाई में जाके बैठे रहते हैं जवाब देते हुए कि आपने ये किया कि नहीं, आपने ये मैनिपुलेट किया क्या, इसको छुपाया क्या, इसको ज़्यादा दिखाया क्या, इस विचारधारा को रोका क्या, इस विचारधारा को बढ़ाया क्या, सबका जवाब देना पड़ रहा है।
तो मैं आज टुकड़ा टुकड़ा इस जानकारी को लेकर आपके बीच आया हूँ। आने वाले दिनों में दाओस में World Economic Forum की और भी बहुत सारी जानकारी सामने आएगी इस बारे में। मैं फिर किसी एपिसोड में आपके सामने आऊँगा, लेकिन मैं आपसे कह रहा हूँ, एआई को हल्के में मत लीजिए। एआई के खतरे, संभावनाएं तो ठीक हैं, उसके खतरे जो हैं कैसे कैसे हो सकते हैं। आप किसी अपराध कथा लेखक की तरह बैठकर सोचिए कि एआई तबाही कैसे कैसे ला सकती है। मैंने आपको बतलाया कि एआई को जिस दिन ये लगने लगेगा कि इंसान जिम्मेदार हैं धरती की तबाही के और धरती को बचाना है, बाकी प्राणियों को बचाना है तो इंसान को ख़त्म करना होगा, तो हो सकता है एआई उस तरह का फैसला ले ले। हमने कुछ एक रोबो कॉप जैसी कुछ फिल्मों को देखा है जिसमें कंप्यूटर से चलने वाले रोबो जो हैं वो इस तरह का फैसला ले लेते हैं। हो सकता है कि एआई दुनिया के लिए ऐसा फैसला लेने लगे। इसीलिए दुनिया के बड़े-बड़े सैकड़ों कारोबारी मिलकर ये मांग कर रहे हैं कि एआई पर आगे रिसर्च को रोक दिया जाए, क्योंकि ये बेकाबू हो जाएगा। ये ये इंसान को अगर ख़त्म करने लगेगा तो हम कुछ नहीं कर सकेंगे, इसलिए इस रिसर्च को तुरंत रोक दिया जाए। लेकिन अभी दुनिया की सरकारें और दुनिया के कारोबार इसको सुन नहीं रहे हैं। जिसको कमाई होनी है एआई से, वो लोग इतना जल्दी नहीं सुनेंगे, भले धरती और इंसान खतरे में चले जाएं। मैं फिर मिलूंगा आपसे, फिर इस बारे में मैं बात करूंगा। एक बार में ये बात पूरी नहीं होनी है। अगर आपको हमारा ये वीडियो अच्छा लगा है तो आप इसको चैनल को हमारे सब्सक्राइब कीजिएगा, नोटिफिकेशन की बटन दबाइएगा, लाइक कीजिएगा, टिप्पणी लिखिएगा, इसके लिंक को दोस्तों को भेजिएगा। और हाँ, छोटी सी सलाह ये है कि एआई रहे या ना रहे, सर हमारा रहना चाहिए। इसके लिए ज़रूरी है कि अगर आप दोपहिया चलाते हैं तो हेलमेट लगा कर रखें, उसका बेल्ट लगा कर रखें, चौपहिए पर चलते हैं तो सीट बेल्ट लगा कर रखें। ये नियम जो हैं सीट बेल्ट के और हेलमेट के, ये पुलिस की ज़िंदगी बचाने के लिए नहीं है, सरकार और पार्लियामेंट की ज़िंदगी बचाने के लिए नहीं है, ये हमारे अपने लिए है। ये सरकार जुर्माना कमाने के लिए ये नियम नहीं बनाई है, ये हमारे अपनी ज़िंदगी को बचाने के लिए है। इसलिए इस पे ध्यान दीजिए। फिर मिलेंगे।